एश की सच्चाई सच छुपने नहीं देंगे मगर डेमोक्रेटिक देश में अजाद भरत में देश में नयाएक इखलाप नयाएक पक्स में आवाद इठाने वाले लोग नयाएक मांगने वाले लोग लोगों के साथ अच्चा चार किया जाए धारा 144 लगाई जाए किसानों के आवाद को धवाने के लियें को रास्ते वी लोगा जाए ले खड़ी किया जाएं चिन्च ऄर में बेरिकेडिल किया जाएं और ड्राओंसे हमला क्या जाएं और गोलिया चलाई जाएं ताना शा लोग है घलत तरीके से चुने हुए लोग ये लोग अजाद मुल्क के शाशन में बैठने वालों की काभियत इंके पास नहीं है और इसे पता चलता है क्यों ये लोग ऐसा करते हैं इन लोगों को EVP के सारे गड़बड करके सत्ता हासिर करने का चस्का लग चुका है जो आदमी लोगों के बीच में जाके चकारी की वोट है जो इस चकारी का पैसा है उसके उसके लिए कब मैतल नहीं होता मैतली कहता हूं 2019 से में भी हो सकता 2024 में चोदा में भी ये इलीकल तरीके से चुनुए सरकार है ये इसलधानिक सरकार है इस दिए से का अगर जाँच हो जाती जिस पाकिस्तान को धिनरात पा पाकिस्तान का इलेक्शन कमिशनर बड़े बड़ का आदमी दुनिया के सामने से विकार करता है वीडियो देखा हो आपने जो कहता कुझे चुराय के फांसी लड़ना दो मेरे से गलती हो गई वोट किसी और की थी और हमने गलब तरीके से दूसरों को डिग्रेर करा दिया इस देश में बहुत दिनों से यह होता रहा है और आज जो लोग सता में बैठी हैं वो इसके एक्सपर्ट लोग से साथियों देश में धारा चौालिस अंग्रेजों ने इसका बहुत मिश यूज किया अजाद देश में इस तरह के काले कानून की कोई जूरत नहीं जिस तरह से सेडिशन देश दरों की जूरत नहीं सेडिशन कानून भी सिरिये था कि बाहर के लोग देश पे राज कर रहे बिना दलील बिना अपील लोगों को जेल में ठोपो आज एकरोले टेक्ट भी कुस वक्त आया थांगरेजों के सार्शन में जो लोगों को बिना समनिंग बिना बताय कि अकार कर सकते थे आज पी-एम-एले एक कानुन है जिसका सदूपियों को करना था उन पुझी पतियों के खिलाओ जो देश का पैसा नेकर भाग दे बाहर उनको भुलाने की बजाए क्यों कि उनलोगों ने जो मदद की हुए इलेक्शन में दो नमबर का पैसा उनलोगों से लिया हुआ है जिससे सरकार ने सरकार में बैठे इनलोगों ने बहुत कुछ पैसे से इनलोगों का जमीर खृतने का काम किया और इलेक्शन में परचार परसार का काम किया बल्कि इसका अब इस्तेमाल हो रहा है डेमोक्रीसी का हनन करने के लिए देश में लोग कंत्र खतम करने के लिए जिसको चाहो आज जाए गरमचारी है जाए वैपारी है जाए कोई किसी तरह का भी काम करता है लोगों को यह जानबूच के जो 89 कि रोड़ लोगों को निशुल को रासन देगे उसके फोटो लगा के किसी के पाक्ता है कि रासन इस फोटो नहीं लगने चीए इसका भी हमने बोलना पड़ेगा यह फोटो लगा के ऐसा कर रहे है जैसे को धन्ना मलसेट अपनी कोकेट से ठ अन्हतन पे कोई अध्मी का शाश्ण या एक सेंसा आये गा एक महानदक्ती पैदा होगा जो देशकों बड़ायेगा यह जन Nous Dog इंतजार करेegी वह लोगो करे की जान बचाएगा इस तरह की मानस्षिक्ता करेगा बॉस Memory में सिटान के सब्सक्राइब नहीं है और यह देश पुलिस राज्य नहीं है कि जब चाहे उनके सामने धाराच्वाली से लगा के बैरिकेड लगा दिये जब चाहे जो आवाज उचाने वाला उनको धिरतार करके बसों में पसों की तरह परके दूर्ट छोड़ाएं वो तके खाते हैं यह नहीं चल सकती जो लोग इंको चला रहें वह देश के असली परतिनीदी है नहीं तो इसे एक बार वी से विनास एम से मसीन एक बार का बिनास करने वाली मशीन है तो इवियम है इवियम पुरी दुनिया के देशों ने जो टेक्नोलोजी में भाद से जवाब बहुत आगे है उनकी Constitution Court में भी कहा यह unfair है इससे election कर्माना पराद है लोगों के fundamental right का violation है हमारे यहां क्या गड़ बढ़ हो रही है हमारे यहां गड़ बढ़ यह हो रही है इवियम के खिलाफ जो case भी है वो जिस court में है वो court सुनवाई करने की बजाए मार्च में तारिफ लगाती है सुप् Supreme Court और High Court जितनी कमजोर होती है देशनों तनी तानशाई बढ़ती है Supreme Court और High Court को immediately जैसे election चंडीगड में हुए उससे जग जाहिर साफ हो गया चंडीगड में केंद्र का राज्य है ग्रह मंत्री और प्यमों उसको डिरेक्ट दिखता है वहां के administration में गवर्णनम भी शामिल ह अगर प्यमले की तरह से सरकारी गवाब बना बना के लोगों ठोका जारा है जमानत नहीं चानी उसी तरह की चांच हो तो इस देश का ग्रहां मंत्री और प्राम मिनिस्टर और बंजाब का गवर्णन वह भी जेल में होने चलिए हो सकते हैं हिमत कैसे हो रही इन लोगों की गुंडाबर्टी करके अच्छे आदमी से पाद सुसुलक्त होता है प्रामिस्टर हो उब महान हो गया ऐसा नहीं है बहुत गंदे लोग प्रामिस्टर बन सकते हैं बहुत गंदे रोग चज़िगों सकते हैं उस सपोस्ट पर रहे कि वह काम किया चाल सिद्धान चाहता है तब बदमहान होता है तब यह होता है अब को लिए तक आज बात तो फ्यूचर में लोग वकील सुप्रीम कोट के नाम दी लेने वाज़े हैं तेस की हाई कोट और सुप्रीम कोट में कुछ लोग ऐसे पहुंच गए हैं जो के रूप में जो सरकार के अजेंट के रूपे काम क करें उन लोगों को सचेट होने की जूट है और इमीडियेटली इवियम का केस सुप्रीम कोट को सुनना चाहिए कोगी यह देश की आवाज है अदर्वाइस जिस बेंच के सामने केस हैं उससे हटा के चीप जश्टी सब ने सांज है टेक्टूबे हीलिंग करें और इवियम हुआ हुआ है